Welcome back my channel. Video को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए और ऑल पर भी क्लिक जरूर कीजिए
ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यहाँ पर हम बनाएंगे गोभी की सब्जी।
छोटे छोटे गोभी के हमने यहाँ पर फूल लिए हुए हैं, आठ से दस हैं ये। हमने इनको अच्छे से धो लिया था। अब हम इन्हें कट करेंगे। ये हाथ से भी आसानी से निकल जाते हैं, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है इसे काटने में। जहाँ पर आपको ज़्यादा मोटा दिखता है वहाँ से आप चाकू से कट कीजिए। इस तरीके से हम सारी गोभी को काट के तैयार कर लेंगे। गोभी हमने कट कर ली है और हम यहाँ पर दो दाने टमाटर ले रहे हैं। टमाटर को हम काट लेते हैं, बीच का पार्ट हटा देंगे हम और इसे काट लेंगे। हम इसमें प्याज का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर हमने तीन बड़े आलू लिए हुए हैं, लहसुन की कलियाँ ली हुई हैं आठ से दस। अब हम आलू को भी काट के दिखा देते हैं आपको। इस तरीके से आलू के आप पीस कर लीजिए और फिर इनको बराबर काट लीजिए। अगर आपको सब्जी लेट में बनानी है तो आप आलू को पानी में भिगो लीजिए, नहीं नहीं तो आलू काले पड़ जाएंगे। हम यहाँ पर तुरंत सब्जी को बना रहे हैं, इसीलिए हम आलू को पानी में नहीं भिगोएंगे। यहाँ पे हम हरी मिर्च और लहसुन को भी काट लेते हैं। और हमने एक लोहे की कढ़ाई ली है और उसमें तेल रख दिया है। तेल हो चुका है हमारा गरम। अब हम उसमें डालेंगे सरसों। एक स्पून हमने यहाँ पर सरसों ली है, काली सरसों, और हमने यहाँ पर सरसों का तेल ही इस्तेमाल किया था। अब हम उसमें कटे हुए लहसुन और मिर्च को डाल देते हैं। इनको अच्छे से हल्का ब्राउन होने देंगे। अब हम उसमें कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से चलाएंगे और साथ में इसमें ऐड कर देंगे हम मसाले। यहाँ पर हमने लिया है गरम मसाला एक चम्मच, उसके बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर,
और हम डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च, तीखी लाल मिर्च है ये। इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। जब तक कि मसालों से तेल अलग ना हो जाए तब तक हमें इसे चलाना है। और हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। नमक डालने से हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएंगे। दो से तीन मिनट हमें इसे गलाना है। इसके बाद हमने इसमें डाल दिए हैं आलू। आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। दो से तीन मिनट हमें आलू को भी इसमें फ्राई करना है। आलू को अच्छे से चलाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे गोभी और हम सब्जी को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। हम यहाँ पे ज़्यादा मात्रा में सब्जी बना रहे हैं तो थोड़ा घुमाने में दिक्कत आ रही है, आराम से कीजिए तो अच्छे से ये मिक्स हो जाएंगे। हमारी सब्जी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी इतना डालेंगे कि हमारी सब्जी पक सके, ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। हम इसे मीडियम आंच में पकाएंगे ताकि ये अच्छी बन सके। इसे बनने में लगभग आधा घंटा लग जाता है। अब हम इसमें ढक्कन रख देंगे और हम बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे, सब्जी को घुमाते रहेंगे बीच-बीच में ताकि ये बराबर से पके। देखिए हमारी सब्जी आधा पक चुकी है, थोड़ा और पकाएंगे हम इसमें। इसमें पानी है तो हम पानी को सुखाएंगे। अब हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और इसका पानी सुखा देंगे। देखिए हमारा पानी सूख चुका है, हमारी सब्जी बन चुकी है। हमने इसे लोहे की कढ़ाई में बनाया था तो इसका कलर थोड़ा काला काला हो गया है। किसी और कढ़ाई में वो स्वाद नहीं आता जो कि लोहे की कढ़ाई में आता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ये रेसिपी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए। Thank you.